ओम शान्ती 29 जून 2024 साकार मुरली आज की मुरली के सार में राम राज्य स्थापित करने वाली शिबावा ने कहा मीठे वच्चे शरीर सही जो कुछ भी देखने में आता है ये सब विनाश होना है तुम आत्माओं को अब घर लोटना है इसलिए पुरानी दुनिया को भूल जाओ प्रशन तुम बच्चे किन शवदों में सभी को बाप का मैसेज सुना सकते हो उत्तर सभी को सुनाओ कि बेहद का बाप बेहद का वर्सा देने आया है अब हद के वर्से का समय पूरा हुआ अर्थात भक्ति पूरी हुई अब रावन राज्यस समापत होता है बाप आया है तुम्हें रावन पांच विकारों की जेल से छुडाने या पुरुशोतम संगम युग है इसमें तुम्हें पुरुशार्थ कर डैवी गुणों वाला बनना है सिर्फ पुरुशोतम संगम युग को भी समझ लें तो स्थिती स्रेष्ट बन सकती है धारना के लिए मुख्यासार है नमबर एक अपार सुखों की दुनिया में चलने के लिए संगम पर खड़ा होना है साक्षी हो सब कुछ देखते हुए बुधी युग नई दुनिया में लगाना है बुधी में रहे अभी हम वापस घर लोट रहे है नमबर तो सभी को जिये दान देना है मनुश्या से देवता बनाने की सेवा करनी है बेहद के बाप से पढ़कर दूसरों को पढ़ाना है डेवी गुण धारन करने और कराने है आज का वरदान सदा स्रिष्ट समय परमान स्रिष्ट करम करते वहा वहा के गीत गाने वाले भाग्यावान आतमा भव विस्तार इस स्रिष्ट समय पर सदा स्रिष्ट करम करते वहा वहा के गीत मन से गाते रहो वहा मेरा स्रिष्ट करम या वहा स्रिष्ट करम सिखलाने वाले बाबा तो सदा वह वह के गीत गाओ कभी गलती से भी दुख का नजारा देखते भी हाय शवद नहीं निकलना चाहिए वहा ड्रामा वह और वहा बाबा वह जो स्वपन में भी नहीं था वो भग्या घर बैठे मिल गया इसी भाग्या के नशे में रहो स्लोगन मन मुद्धी को शक्ति शाली बना दो तो कोई भी हलचल में अचल अडोल रहेंगे अच्छा मेठे मेठे सिकिलधी बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुट मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्ते ओम शांती